हेलो फ्रेंड आपका स्वागत है तान्या फैसनार्ट यूटुब चैनल पर मैं दीपका कुस्वा आज आपको देखो न्यू तरीके से ये लेस से मैं आपको बैक बनाना बताऊंगी तो ये देखो मैंने एक साड़ी की लेस ले रखी है आप कोई भी ले सकते हो ये मेरी कर दिया कर दिया है पहले आपको मैं इसकी लंबाई चोड़ाई बताऊंगी तो इसकी चोड़ाई है चौह वे लम्बाई है इसकी 20 इंची की कि अचसरी आदे में था दblem में रख लिया है कप्रे को दो फोल्ड में करने के लिए मैं आप कर लिया है इसको मैं अब निशान लगा हूँगी ये दो इंची का निशान लगा रही हूँ जोन बालकुर बॉक्स बना लोंगी यों मैं निशान लगा लिए इस साइड भी ऐसे लगाने और देखो मैं आपको बताती हूं दूसरी साइड भी ऐसे लगाने ये बंद साइड लगाए है मैंने निशान दो दो इंची का ही निशान लगाना है इसे भी हम इसी तरीगे से box बना लेंगे ये देखो मैंने same निशान लगा लिए हैं दोनों side अब जैसे निशान लगाए हैं वैसे ही मैं इसकी cutting कर दूँगी तो ये देखो मैंने cutting कर दी है cutting कुछ इस तरीगे से आई है मारी अब मैं आपको बताऊंगी ये less कैसे set करनी है तो ये देखो इस तरीगे से पहले हम बीच में जो हमने cutting की थी वहाँ पर हमें इस तरीगे से ये less लगानी है तो जितनी हमें जरुवत है मुसकी cutting कर लेंगे तो ये देखो मैंने cutting कर ली है तो मैं इसे लगा रही हूँ तो ये देखो मैंने लगा ली है एक side पर less ऐसे हमें दूसरी side भी लगानी है इसमें दो टुकड़े लग जाएंगे less के तो ये देखो मैंने दोनों less की बराबर cutting कर ली है ऐसे ही हमें इस side भी cutting करनी है है ये सेमी धुकर हम बरावर ही और दो पार्ट और cutting कर लेंगे इसके तो ये देखो मैंने चारो less cutting कर ली है और सेम स्लय यह से मैंने रखा है वैसे ही मुझे स्लय लगा नहीं है इस पर इल्कुल जॉन्ट कर लगानी है तो ये देखो मेंने लगा ली है मिल्कुल जॉन्ट मिला के ही स्लाइग लगाई है तो कुछ तेको कितना अच्छा लग रहा है सेट के अब इसमें आपको पत्निया बताऊंगी कितनी चोड़ी ली है मैंने एक इंची की चोड़ाई ली है और लंभाई ली है इसकी 15 इंची की तो यह देखो मैं पहले आप से 2 फोल्ड में रख लूँगी जो फोल्ड में करने के लिए मैंने अप तीन इंची पर निशार लगाऊंगी बिल्कुल बीच में से तीन इंची पर निशान लगा रही हूँ इस साइड भी में ऐसे ही निशान लगाऊंगी सेम ये देखो सेम निशान इधर साइड भी में मिक्स का लगून बिल्कुल एक से लगा है हमारे पट्टी कुछ हमारी टेडी मेडी ना हो इसलिए बराबर पर निशान लगा रही हूँ तो देखो इस तरीके से ये पट्टी आपको जोइंट करनी है तो ये देखो मैंने इसमें तनी जोइंट करनी है अब इसमें हम चैन सेट करेंगे तो देखो मैं चैन के किनारे से ही सलाई लगा रही हूँ एक साइड में सलाई लगा ली है अब देखो इसको हम कपड़े को दबाना है इसे नहीं दबाते हैं तो ये लॉक में फस्ता है इसलिए से मैं दबाऊंगी तो यह दीको लोग इस तरीगे से चलानी है निसला ही विल्कुल एमारे ये कपड़ा अच्छे से दप जाए तो यह दीको दोनों साइड में मैंने चैन लगा ली है अब इसमें में लोग डालंगी तो लोग हमें सीदे की साइड से ही डालना है तो यह देखो लॉक में ने डाल लिया है अब इसे में उल्टा करूंगी बैक को यह देखो मैंने उल्टा कर लिया है बिल्कुल यह देखो यह से मैं बराबर में पकड़ रही हूं वैसे ही मुझे लगानी है तो यह देखो मैंने एक साइट सलाई लगा दी है अब दोनों साइट मैंने सलाई लगा ली है अपनी इस तरीके से ब्लकुल सीधी सलाई लगानी है तो यह देखो मैंने सलाई लगा ली है दोनों साइट पर अब यहां पर देखो मैंने कपड़ा लिया है इसे मैंने कपड़ा इस तरीकह से पकड़ना है जो बीच का सेंटर है उसे हमें बीच में ही मिलाना है जो हमारा लिज All the तो इस तरीक से शुलाई लगानी है और ईसी जिर्थिism लगा लिए है और मैंने एसलाई मार दी है पर इस साइड भी हम इसी तरीके से लगाएंगे तो यह देखो मैंने इस साइड भी अपने कपड़ा लगा के फिनिशिंग से बैक रेडी कर लिया है अब इसे मैं सीधा करूंगी बैक को तो यह देखो मैं सीधा कर रही हूं कितना अच्छा लुक आया है हमारे बैक का यह हमने लैस से बैक बनाया है कह नहीं सकते हैं आप लैस से बनाया है कितना सुन्दर लग रहा है आप बना के देखना कितना सुन्दर बैक लग रहा है लैसों से मारा आपको मारी वीडियो पसंद आई हो तो मारी वीडियो चलन को सस्क्राइब करें लाइक करें कमेंट करें वीडियो को सेयर करें थैंक यू